दोस्तों, आजकल ऐसा बहुत होता है ना कि कम एज में ही हाथ पैरों में सूनापन रहने लगता है, jhanjhanahat महसूस होती है, कमर में दर्द रहने लगता है, जगह जगह जोड़ों में दर्द रहने लगता है, कितनी तकलीफ होती है, लाइफ कितनी खराब होने लगती है। लेकिन इतनी तकलीफों के बीच भी एक बहुत ही अच्छी बात यह है कि ये जो आप देख रहे हैं ना, ये आयुर्वेद में आपके लिए एक ऐसा नुस्खा है जो हड्डियों और मांसपेशियों को इतना मजबूत बना देता है कि 60-70 की एज में भी इंसान बिल्कुल 30-35 की एज की तरह फिट रहता है। तो अपनी प्यारी सी फैमिली को एकदम हेल्दी रखने के लिए आप क्या कीजिए कि अखरोट ले लीजिए। अखरोट एक तरह से मल्टीविटामिन का भंडार होता है, दबी हुई नसों को एकदम से खोल देता है और हड्डियों को फौलाद जैसा मजबूत बनाता है। तो आपको करना यह है कि इस नुस्खे के लिए आपको सिर्फ तीन अखरोट लेने हैं। अगर ऐसे छीले हुए अखरोट आप ले रहे हैं तो आप छह पीस ले लीजिए, क्योंकि एक अखरोट छीलने पर ऐसे दो पीस उसके अंदर से निकलते हैं। अब एक साफ कटोरी ले लीजिए और तीन अखरोट में से निकाले हुए ये सारे टुकड़े इस कटोरी में डालिए और कटोरी में पानी भर दीजिए। बस रात भर ये अखरोट भीगने देने हैं। फिर सुबह हम ये अखरोट कुछ और चीज़ों के साथ मिक्स करके यूज़ करेंगे तो थकान, सिरदर्द, खून की कमी तो दूर होगी, लेकिन जो सबसे इम्पोर्टेंट प्रॉब्लम है, हड्डियां एकदम मजबूत हो जाएंगी और नसों को इतनी ताकत मिलेगी कि आपको लाइफ जीने का मजा आ जाएगा। ये देखिए, रात भर अखरोट भीगने के बाद में ऐसे दिखने लगेंगे। अब आपको ये पानी तो हटा देना है और अखरोट डाल लेने हैं मिक्सी के जार में। साथ में डालना है थोड़ा सा दूध और फिर ये अखरोट एकदम अच्छी तरह पीस लेने हैं। बिल्कुल भी इसका टुकड़ा नहीं रहना चाहिए, वरना यूज करते टाइम ये गले में अटकेगा। ये अखरोट पीसने के बाद इसको एक कटोरी में निकाल लीजिए। ये देखिए, मैं एक बार आपको पास से दिखा रहा हूँ, एकदम बढ़िया से हमने अखरोट को पीस लिया है। एक मिनट का काम है, इसलिए सुबह की भागदौड़ में भी आप आराम से इस नुस्खे को बना सकते हैं। अब दूसरी चीज़ जो इस नुस्खे में लगेगी वो है ये फूल मखाना, जिसको fox nut भी बोलते हैं, लोटस सीड्स भी बोलते हैं। ये मखाना भी बहुत सारे विटामिन की खान है। ये कोलेस्ट्रॉल कम करता है, दबी हुई नसों को खोलता है, जिससे हाथ पैरों में सूनापन है, jhanjhanahat है, वो खत्म होती है और खाट पर पड़ा हुआ इंसान भी इसके रेगुलर यूज से बिस्तर से उठ खड़ा होता है। ये 10-15 फूल मखाने आपको एक पैन में डालकर कम आंच पर ऐसे सूखे ही सेक लेना है, ना घी डालना है ना कुछ और। बस ऐसे एक दो मिनट के लिए इनको कंटिन्यू हिलाते हुए सेक लीजिए। हल्का सा गुलाबी या ब्राउन सा कलर आने लगे तो तुरंत गैस से उतार कर एक प्लेट में निकाल लीजिए। फूल मखाने ऐसे सेकने से थोड़े से क्रंची हो जाते हैं। ये देखिए, ऐसे हाथ से दबाने पर ये फूट रहे हैं। तो ये ड्राई रोस्ट हुए फूल मखाने अब आप एक मिक्सी के जार में डालिए और अच्छी तरह बारीक पाउडर बना लीजिए। ये सिक कर क्रंची हो गए हैं ना, तो अब आराम से पिसकर पाउडर बनेगा। बिना रोस्ट के अगर आप पीसते ना तो ये ठीक से पिसते नहीं।
ये भी फटाफट तैयार हो गया। देखिए कैसा बढ़िया पाउडर बना है। आप ये पाउडर एक साथ ज़्यादा बनाकर एयर टाइट डिब्बे में स्टोर करके भी रख सकते हैं ताकि आपको ये डेली नहीं बनाना पड़े। ये वात पित्त कफ के बैलेंस को भी सही करता है, तो 50 तरह की बीमारियाँ तो आपकी वैसे ही ठीक हो जाती हैं। अब आप नेक्स्ट स्टेप में क्या कीजिए कि गैस पर एक पतीला रखिए और उसमें एक गिलास दूध लीजिए। दूध जो है वो कैल्शियम का भंडार है, तो ये हड्डियाँ भी मजबूत करेगा, दांत भी मजबूत करेगा और नसों को भी इतनी ताकत देगा कि आपको कभी भी नस दबने की प्रॉब्लम, नसों में ब्लॉकेज की प्रॉब्लम होगी नहीं। इसलिए हाथों पैरों का सुन्न होना, jhanjhanahat होना, ऐसी कमजोरी होना कि जैसे कई लोगों को होता है ना, कुछ भी सामान उठाओ तो फिंगर्स की ग्रिप ही नहीं बनती है, चाय का कप भी पकड़ते हैं तो बड़ी मुश्किल होती है, वो सब कुछ ठीक हो जाएगा। गैस की फ्लेम एक बार कर देंगे फुल ताकि दूध में एक उबाल आ जाए। अब जब दूध में एक उबाल आ जाए तो गैस की फ्लेम बिल्कुल लो पर कर दीजिए और जो भी अखरोट पीस कर रखे थे ना वो इसमें मिक्स कर दीजिए। अब ये दूध और अखरोट की ताकत मिलकर करेगी आपके शरीर की काया पलट, क्योंकि अखरोट में फास्फोरस ज़्यादा होने से हड्डियों के लिए भी बहुत बढ़िया है, ब्रेन की सेहत के लिए बहुत बढ़िया है, मेमोरी को ठीक रखता है, इसलिए बच्चों और बुजुर्गों के लिए भी ये एकदम शानदार चीज़ है। और अखरोट में जो जिंक और फास्फोरस हैं वो नसों के सुन्नपन को ठीक करते हैं, नसों की ब्लॉकेज खोल देते हैं। साथ में इस नुस्खे की ताकत बढ़ाने के लिए ये हम डाल रहे हैं 10-15 फूल मखानों का पाउडर, जो हमने अभी फूल मखानों को सेक कर पीस कर तैयार किया था। ज़्यादा मत लेना वरना दिन भर गैस करेगा ये नुस्खा। जितना मैं यहाँ बता रहा हूँ उतना ही सब चीज़ें लेना। साथ में इसमें डालेंगे दालचीनी। नसों की ब्लॉकेज ये ऐसे खोलती है, हाथ पैरों का सुन्नपन ये दालचीनी ऐसे दूर करती है कि बस एक दो दिन में तो बंद नसों में फिर से ब्लड का फ्लो एकदम बढ़िया से चालू हो जाता है। और जैसे ही ब्लड का फ्लो अच्छा होता है वैसे ही सुन्न पड़ी नसों में, बंद पड़ी ब्लॉक नसों में एकदम नई जान आ जाती है। तो ये दालचीनी का पाउडर दो चुटकी हमने इस दूध में डाल लिया। अब चौथी चीज इसमें हम डालेंगे इलायची। पेट के लिए भी बढ़िया, हाथ पैरों का सुन्नपन खत्म करने के लिए भी बढ़िया, हड्डियों के लिए भी पावरफुल चीज और स्ट्रेस खत्म करने के लिए तो ये रामबाण है ही। काली वाली इलायची मत लेना, ये हरी वाली इलायची ही लेना इस नुस्खे में। और क्या करना कि इसका छिलका हटाकर बस इसके दाने निकाल लेना और ये दाने इस तरह एक खरल में डालकर कूट लेना। किसी के पास खरल नहीं हो तो ऐसे रोटी बनाने वाले चकले पर रखकर जरा बेलन चला लेंगे ना तो भी एकदम इसका पाउडर बन जाएगा। बस दो इलायची का पाउडर एक बार के लिए काफ़ी है। इसको भी आप ज़्यादा बनाकर रख सकते हैं ताकि डेली नहीं बनाना पड़े। तो ये दो इलायची का पाउडर भी इस दूध में डाल दीजिए और इस दूध को पाँच सात मिनट एकदम लो फ्लेम पर ही बॉईल होने दीजिए। इससे सारी चीज़ें इसके अंदर थोड़ा पक जाएँगी। बस ये सुपर पावर ड्रिंक बनकर तैयार है। किसी को इसमें मीठा मिक्स करना हो तो थोड़ी सी धागे वाली मिश्री आप इसमें डाल सकते हैं, वरना ऐसे ही बिना मीठे के यूज़ कर लीजिए। इसको डेली सुबह खाली पेट पी लेना है, गरम गरम ही पीना है। हर मौसम में आप इसको पी सकते हैं क्योंकि इसमें कुछ गर्म तासीर की चीज़ें हैं तो कुछ ठंडी तासीर की चीज़ें भी है, इसलिए एक बहुत ही बैलेंस ड्रिंक है।
वात पित्त कफ की हर प्रॉब्लम को भी ठीक करेगी और जिस मेन काम के लिए इसको बनाया है, हाथ पैरों का सुन्नपन खत्म करेगा, दबी हुई नसें खोल देगा, कमर दर्द, घुटनों का दर्द ठीक कर देगा, बॉडी में कहीं भी जगह जगह जोड़ों के दर्द है तो उनको भी ठीक कर देगा। बस इतनी सी मेहनत आपको करनी होगी अपनी हेल्थ के लिए कि ये नुस्खा डेली सुबह बनाकर एक महीना तक डेली पीना होगा। तो दोस्तों, आपकी फैमिली में जिसको भी हाथ पैरों में सुन्नपन की प्रॉब्लम है और जोड़ों के दर्द की प्रॉब्लम है, उनको ये नुस्खा दीजिए और फिर देखिए कि कैसे आपकी ज़िंदगी फिर से मुस्कुरा उठेगी।